हम नतीजों को लेकर के आश्वस्त हैं।
चलिए यही सवाल सतीश जी से पूछ लेते हैं। सतीश जी, क्या ग्राउंड से अच्छी खबरें नहीं आ रही हैं कि पहले लालू, अब इस तरह से कांग्रेस की तरफ से ये जो बयान आ रहे हैं?
यही बताइएगा, लालू जी पूछ रहे थे मोदी जी का परिवार कौन है, कहाँ है, जवाब मिल गया?
हाँ, मिल गया है। और सबसे पहले जो 3 मार्च को जो पटना के ऐतिहासिक गांधी मैदान में जो रैली हुई है, जो जन समुद्र उमड़ पड़ा है, जो जेपी आंदोलन से भी बड़ा युवाओं का एक जुटान हुआ है, उसके बाद से भारतीय जनता पार्टी और एनडीए गठबंधन के लोगों को तीन त्रिलोक लौक रहा है। और नरेंद्र मोदी जी एक ही जगह आके कंसंट्रेट हो गए हैं, वो लालू जी पर। मतलब लालू जी की पहुंच और लालू जी की असर इतनी है कि नरेंद्र मोदी जी लालू जी से बाहर नहीं निकल पा रहे हैं। और उन्होंने कहा कि एक सौ, एक सौ चालीस करोड़ भारतीय हमारे परिवार हैं।
हम्म।
बहुत अच्छा लगा सुन करके। तो क्या उस 140 करोड़ में भारत के बेरोजगार नौजवान उनके परिवार है कि नहीं? वो अग्निवीर अग्निपथ वाले उनके रोजगार उनके परिवार है कि नहीं?
हम्म
या जो पहलवान बेटियां जो भारतीय जनता पार्टी के सांसद के यौन उत्पीड़न से पीड़ित होकर के जो मेडल लौटा रही थी, जो जंतर मंतर पर जिनको घसीटा जा रहा था, वो उनके परिवार है कि नहीं?
जी बड़ी अच्छी बात।
या जो किसान आज बॉर्डर पर जो एमएसपी की मांग को लेकर के महीनों दिन से अपना आंदोलनरत है, लाखों किसानों ने आत्महत्या किया है, जिन किसानों पर थार गाड़ी से रौंदा गया है, वो उनके परिवार है कि नहीं? ये नहीं, मोदी जी नहीं बताते हैं। और 2022 तक उन्होंने कहा था कि सभी भारतीयों को पक्का मकान दे दिया जाएगा, तो जिनको पक्का मकान नहीं मिला वो उनके परिवार है कि।
तो ये बात लालू जी पूछते ना, मैं ये कह रहा हूं आप इतनी अच्छी अच्छी बातें करते हैं सतीश दास जी, सतीश जी, सतीश जी,
तो असल में उन्होंने, मोदी जी ने आज एक और बात कही, वो मैथिली में बोलना चाह रहे थे लेकिन बोले अडानी हम अंबानी, मतलब अडानी अंबानी उनका परिवार बानी। ये साफ साफ उन्होंने कहा कि अडानी अंबानी हमारे परिवार है।
सतीश जी मेरी बात सुनिए ना, मेरी बात सुनिए, आप इतनी अच्छी अच्छी बातें कर रहे हैं, आपने कहा कि मोदी जी इन सारे बातों पर नहीं बोलते, आप पूछिए ना, यही तो मुद्दे हैं, यही तो सवाल हैं, आपको पूछने चाहिए, आप उनके राजनीतिक प्रतिद्वंदी हैं।
हम लोग तो पूछ रहे हैं स्पष्ट रूप से कि बिहार को आज बिहार में दो दो रैली, आज बिहार में
सुनिए मेरी बात, लालू जी तो ये नहीं पूछे, lalu yadav ने इनमें से कुछ नहीं पूछा, lalu yadav ने भरी सभा में हजारों लोगों के सामने पूछा नरेंद्र मोदी तुम्हारी संतान क्यों नहीं है, यह पूछा जाएगा आज देश की राजनीति में, यह पूछा जाएगा।
नहीं, नरेंद्र मोदी जी
कोई लालू जी से पूछ लिया आपका ग्यारह संतान क्यों है, बुरा लगेगा ना आपको।
नहीं, नरेंद्र मोदी जी परिवारवाद पे हमला कर रहे हैं तो उनको ब...
यह देश की राजनीति का विमर्श नहीं हो सकता।
नहीं, नरेंद्र मोदी जी परिवारवाद पे हमला कर रहे हैं तो लालू जी ने कहा, यही तो साफ साफ कहा कि आपका परिवार कहाँ है।
के बदले में आप पूछ ही रहे हैं, मोदी जी के बदले आप पूछ ही रहे हैं।
आपके अभी मोदी जी ने कहा कि हम बचपन में ही घर छोड़ दिए थे, तो उनका विवाह किस उम्र में हुआ था ये भी तो बता दे देश को।
अजय आलोक जी जवाब। आप अभी आप, आप ऐसा नहीं कि हाथ जला करके कुछ सिखाओ, नहीं, दोबारा उसी पर जाना चाहते हैं। अजय आलोक जी,
देखिए, बिहार में कहावत है कि थेथड़ के पेड़ पे कितना भी लाठी मारिए कोई असर नहीं पड़ता है, तो ये आरजेडी पे बिल्कुल चरितार्थ होता है। बेकार है, फजूल है, उनको समझाने की कोशिश मत कीजिए आप। आप समझ जाएंगे, वो नहीं समझेंगे, उनको नहीं समझना है तो नहीं समझेंगे। लालू जी के लिए तो कोई नई बात है नहीं इस तरह से बोलना। लेकिन ये आश्चर्य लगता है कि मुझे कि लालू जी को उन्होंने कहा कि नरेंद्र मोदी तो हिंदू भी नहीं है, है? अरे मंच पर राहुल गांधी बैठे हुए थे, नहीं दिखाई दिया लालू जी को? मोतियाबिंद हो गया था क्या आंख में? कि ईसाई माता का बेटा, पारसी पुत्र, पारसी पिता का बेटा जो कि हिंदू नहीं है वो नहीं दिखा, लेकिन नरेंद्र मोदी दिख गए।
मोदिया बीन, मोदिया बीन।
ज्योति जी अभी बहुत बात बोल रहे थे, लगता है प्रधानमंत्री जी का भाषण सुने नहीं ठीक से। भाषण की शुरुआत उन्होंने की कि लव कुश की धरती, माता सीता की श्रम स्थली, एक एक चीज बोला जिसका आप नाम ले रहे थे, उसका पूरा भाषण सुना कीजिए। ईख गन्ना वाले के लिए बोला कि हमने प्रति क्विंटल 25 रुपए बढ़ाए। भाषण सुना कीजिए, बिना मतलब में ऐसे मत बोलिए कि ये नहीं किया, वो नहीं किया, ऐसे नहीं किया, वैसे नहीं किया। सवाल ये उठता है कि आपने किया क्या है भाई? राहुल गांधी ने आज फिर एक बयान दिया है, सौरभ जी मैं आपको बताता हूं। उन्होंने कहा मोबाइल देखो, जय श्री राम बोलो और भूखे सो जाओ। यह है उपहास राहुल गांधी का, आज का बयान है उनका। मोबाइल देखो, जय श्री राम बोलो, भूखे सो जाओ, मतलब जो जो जय श्री राम बोले वो भूखे सो जाएं। क्या बात करते हैं, दिमाग उमाग लोगों का कहीं कुछ चढ़ने उड़ने चला गया क्या? उत्तर प्रदेश जाते हैं, बनारस में घुसते हैं, कहते हैं कि युवा पीढ़ी नशे में घूम रही है, पूरे उत्तर प्रदेश के युवाओं को नशेड़ी बना दिया।
हम्म
तो कोई बयान का सिर पैर नहीं है इनका। और ये जैसे जैसे चुनाव आएगा, चुनाव हारने की बौखलाहट बढ़ेगी, ये इसी तरह से गालियां निकालते रहेंगे। ये कोई न, कुछ नहीं होने वाला, हम लोग जानते हैं। जैसे राजीव रंजन जी ने ठीक कहा, ये बौखलाहट बढ़ती जाएगी और हम लोग को आदत पड़ती जाएगी, अब पड़ गई है इनफैक्ट।
ठीक, एक बार जरा ज्योति जी का जवाब सुन लीजिएगा, फिर मैं ब्रेक लेना पड़ेगा। फिर ज्योति जी बोलिए।